नमस्कार बच्चो आज हम कक्षा 10 एक्सरसाइज 8.2 का दूसरा प्रश्ट करने जा रहे हैं इसका तीसरा भाग है साइन 2A बराबर 2 साइन A तब सत्य होता है जबकि A बराबर है 0 डिगरी, 30 डिगरी, 45 डिगरी या 60 डिगरी तो हमें देखना है कि इन में से, इन चारों में से किस कोण के लिए साइन 2A, 2 साइन A के बराबर होता है तो आईए हम इसे करके देखते हैं, तो देखें बच्चो सबसे पहले हम लेते हैं 0 डिगरी, तो साइन 2A, A होगा 0 के बराबर तो साइन 2 गुना A यानी A यानी 0, तो साइन 2 इन टू 0 होता है 0 साइन 0 डिगरी और साइन 0 डिगरी की वैल्यू है 0 कैसे पता हमें, हम टेबल में देखते हैं बच्चो साइन 0 किसके बराबर है, 0 के बराबर होता है इसका मतलब साइन 2A, यदि A 0 के बराबर है, तो साइन 2A हो जाएगा साइन गुना 2 गुना 0 बराबर साइन 0 डिगरी यानी 0 ठीक है, इसके उपर हम लिख लेते हैं, यदि A 0 डिगरी है, तो इसके बाद हम देखते हैं, अभी हमने सिरफ लेफटन साइड देखी है, साइन 2A अब हम इसकी राइट साइड देखते हैं, 2 साइन A तो देखिए, 2 साइन A, 2 गुना साइन A, A अभी हमने कितना लिया है, 0 डिगरी तो देखे बच्चों, 2 गुना साइन 0, अभी हमने साइन 0 देखा था, साइन 0 होता है, 0 के वराबर तो 2 गुना 0 हो जाएगा, 0, तो हमने देखा, A 0 लेने पर, साइन 2A भी 0 आया 2 sign A भी 0 आया यानि left side भी 0 आयी right side भी 0 आयी तो हम लिखेंगे left hand side बराबर right hand side तो ये तो पहली option लेने से ही हमें पता लग गया कि पहली option जो 0 degree है वही लेने से left side right side के बराबर हो रही है इसका मतलब A बराबर 0 degree सिध होता है या सिध हुआ इसका मतलब सही विकल्प क्या है A सही विकल्प है A 0 degree ठीक है बच्चों A भाग जो है 0 degree यही सही विकल्प है आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रेश्ण बहुत अच्छे से समझाया होगा इसी प्रकार यदि आप इस प्रशनावली के अन्य प्रशनों को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहाँ पर आप बाकी प्रशनों के वीडियो देखकर उन्हें अच्छे से समझ भी सकते हैं और अपनी नोटबुक्स में लिख भी सकते हैं धन्यवाद बच्चो